पर नाला दे कोविट केर सेंटर ज इंसानियत नो शरमसार कारदिन वाली कटना सामने आई है जिते क्रोणा दे नाल मौद दे मुझ गए एक व्यक्ती दी लाश नो ता बैठते रख्या होया है पर एक जिन्दा मरीज जिसनो ऑक्सिजन भी लगी हुई है उसनो जमीन ते लिटा के इलाज कीता जा रहे है इस पूरी कटना दिया तस्वीरां सामने आई याने जिन आज वेख्या जा सकता है कि किस तरह एक लाश नो बैठते रख्या होया है जदकी जयोंदे इंसान नो ऑक्सिजन लगा के जमीन ते लिटाया होया है एस सबंदी सिवल सर्जिन डॉक्टर हरजिंदर जीत सिंग्दा की कहना है ओ तो हनो सुना देने हैं कि मैंनों लग रहे है कि किसी तरह दा कंफ्यूजन है क्योंकि पेशेंट्स आसी फर्षते हैं नीचे पहुंदे लेगी कदे भी कोई अलावा नहीं कर दे इंस्ट्रक्शन नहीं दन दे बज़ने ते हो सकते हैं लाइट गई होगे उस वेले म्रीज मों अपने बैट दे कंफर्टेबल ना लगया हुए ओ अपने अपने इच्छा ना के ते नीचे लेट गया हुए ता हुए अदर्वाइस मैं आप भी चेक करता रहना में डॉक्साबनों भी कहना है कहां एहो जी कोई मेर करते हैं नहीं आई बकी फिर भी मैं इदे बारेच इंक्वाइर करांगा और जो भी बंदिकार वाई जे किसे दी कोई लापर वाई है जरूर करांगा हैरानी इसकल दी है कि पहला सिविल सरजन साहिब कहरे ने कि इस तरह हो इनी सग्दा कि किसे मरीजड़ नू जमीन ते पाके इलाज कीता जावे पर तस्वीरा सामने आउन तो बाद सिविल सरजन साहिब कहना है कि मामले दी चाँच कीती जावेगी कैर कुछ भी होवे पर अजीयों तस्वीरां किते ना किते पंजाब सरकार दे सेथ विपाग दे माड़े परबंदान या पोल जरूर खोल दियाने